नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुंभ राशि फल के बारे में कि यह दिन कुंभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से उनको फायदा होगा और किन चीज़ों से उनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो दोस्तों, आगे वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाएं, जिससे समय समय पर हमारे नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कैसा रहेगा कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं कि आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है। धार्मिक तथा आध्यात्मिक स्थान में कुछ समय व्यतीत करें, इससे चल रहे तनाव से कुछ आराम मिलेगा। आप वर्तमान गतिविधियों पर पुनः अपना ध्यान केंद्रित कर पाएंगे। कोई रुका हुआ भवन निर्माण संबंधी कार्य सुचारू रूप से शुरू होगा। आज कोई भी काम करने से पहले अच्छी तरह सोच समझकर योजना बनाएं, इससे आपके कार्यों को बेहतर परिणाम हासिल होंगे। आय के नए स्रोत प्राप्त होंगे। किसी नज़दीकी रिश्तेदार की सगाई संबंधी शुभ समाचार मिलने से खुशी रहेगा। विद्यार्थियों को अपनी मेहनत के अनुवांछित परिणाम हासिल होंगे। घर में मित्रों और रिश्तेदार की आवाजाही रहेगी। किसी जरूरतमंद व्यक्ति की सहायता अवश्य करें, आपको हार्दिक और मानसिक शांति प्रदान होंगे। किसी भी विपरीत परिस्थिति में अचानक ही आपको किसी अनुभवी व्यक्ति की मदद मिलेगी, जिससे आप अपनी समस्याओं से मुक्ति पा लेंगे। अपने निजी संपर्कों के माध्यम से अपने कोई काम सुचारू रूप से संपन्न हो जाएंगे। आज किसी महत्वपूर्ण गोष्ठी या सभा में जाने का अवसर प्राप्त हो सकता है। इस नज़रअंदाज न करें, क्योंकि इससे आपको कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि प्राप्त हो सकती है। फोन या मीडिया द्वारा भी आपको कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। आज रोजमर्रा की तनाव भरी दिनचर्या से निजात पाने के लिए कुछ मनोरंजन व आमोद प्रमोद संबंधी कार्य बनाएं, जिससे आप अपने अंदर नई ऊर्जा व स्फूर्ति महसूस करेंगे। परिवार में भी सुख शांति भरा माहौल रहेगा। चलिए इसमें बात करते हैं नेगेटिव की। किसी नज़दीकी व्यक्ति द्वारा गलतफहमी और मनहानि जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है, इसलिए किसी पर भी अधिक विश्वास न करें। अपनी कार्य क्षमता व ऊर्जा पर ही विश्वास रखकर आगे बढ़ना उचित है। जल्दबाजी में कोई निर्णय लेना आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। किसी की बातों में न आकर अपनी कार्य क्षमता व योग्यता पर विश्वास रखें। किसी को पैसा उधार देने से पहले सोच विचार अवश्य करें। ध्यान रखें कि आज आपकी कोई वस्तु खोने या चोरी होने की संभावना लग रही है। वाहन या प्रॉपर्टी संबंधी भी किसी किस्त चुकाने से उधार लेना पड़ सकता है। अपने बजट का अवश्य ध्यान रखें। संतान की गतिविधियों पर और संगति पर नज़रअंदाज रखना आवश्यक है। इनकम टैक्स संबंधी कोई झंझट भी उत्पन्न हो सकता है। इन कामों को तुरंत ही निपटा लें। विद्यार्थी अपनी पढ़ाई के प्रति लापरवाही न बरतें। युवा वर्ग इस बात का ध्यान रखें कि कोई अनैतिक काम जैसे जुआ, सट्टा आदि से जुड़े लोगों के साथ संपर्क न रखें। इसकी वजह से आपका भी मानहानि हो सकती है। साथ ही वाहन चलाते समय अत्यधिक सावधानी बरतने की जरूरत है।
परंतु पेमेंट आदि कलेक्ट करने में कोई लापरवाही न बरतें। भाइयों के साथ भी अनबन हो सकता है, आपको परेशानी से दूर रखेगी। दोस्तों, आप बात करते हैं व्यवसाय की। आज काम में चुनौतियाँ सामने आएंगे। सूझबूझ और दृष्टता के काम लें, आपको सफलता मिलेगी। ऑफिस में कार्य प्रणाली में कुछ बदलाव आएगा, जिससे वहाँ सकारात्मक वातावरण बनेगा। बिजनेस में प्रोडक्शन के साथ साथ मार्केटिंग संबंधी गतिविधियों पर भी नजर रखें। कार्य से संबंधित किए गए बदलाव के बेहतर परिणाम हासिल होंगे। नौकरी पेशा लोग अपने मृदु व्यवहार तथा उचित कामों की वजह से मान सम्मान प्राप्त करेंगे। कारोबार विस्तार संबंधी जो योजना बन रही है उसमें रुकावटें आ सकती है, परंतु धैर्य बनाकर रखें, समस्या जल्दी ही हल भी हो जाएंगे। नौकरी पेशा लोग ध्यान रखें, उच्च अधिकारियों के साथ संबंध अच्छे बने रहेंगे। आज व्यवसाय से ग्रह नक्षत्र आपके पक्ष में महत्वपूर्ण योग बना रहे हैं, इनका भरपूर सहयोग करें। धीमी गति से चल रही कारोबार में अब सुधार आएगा। ध्यान रखें कि नौकरी में सहकर्मी ईर्ष्या व जलन की भावना से आपको कुछ नुकसान पहुंचा सकता है। आज कारोबार गतिविधियों में कुछ लंबित हो सकती है। किसी को उधार दिया हुआ पैसा भी फंस सकता है, इसलिए सावधानी बरतें। नौकरी पेशा व्यक्तियों को अपने कार्यस्थल पर सुकून भरा माहौल रहेगा और वह समय पर अपना कार्य पूरा कर पाएंगे। व्यवसायिक गतिविधियां चलती रहेगी। कर्मचारियों व सहयोगियों के साथ अच्छे संबंध रखना उनकी कार्य क्षमता और बढ़ाएगा। नौकरी पेशा लोगों को अपने टारगेट को पूरा करने के दबाव बन रहेगा। दोस्तों, वहीं बात करते हैं लव लाइफ की। पति पत्नी का एक दूसरे के प्रति सहयोगात्मक रवैया घर में सुख शांति व अनुशासन बनाकर रखेगा। किसी मित्र व परिवार का भी घर में आगमन होगा। पारिवारिक वातावरण सुखनुमा बना रहेगा तथा बड़े बुजुर्गों के सहयोग और आशीर्वाद से घर में सकारात्मक ऊर्जा व्यक्त रहेगी। परिवार तथा जीवन साथी का सहयोग आपके प्रति बना रहेगा, जिसमें आप पुनः आत्मविश्वास व ऊर्जा के साथ अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे। पति पत्नी के संबंध मधुर रहेंगे। प्रेम संबंधों में भी पारिवारिक स्वीकृति प्राप्त होगी। घर का वातावरण सुखमय बना रहेगा। किसी बचपन के मित्र में मिलने से पुरानी सुखनुमा यादें ताज़ा होंगी। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, आपके धन की कमी हो रही हो या फिर धन नहीं आ रहे हो, इससे आप परेशान हैं, तो यह उपाय जरूर करें। चलिए बताते हैं आप दोस्तों, सुबह सूरज उगने से समय एक गुड़ का डाला लेकर किसी चौराहे पर जाकर दक्षिण की ओर मुंह करके खड़े हो जाएं। गुड़ को अपने दांतों से दो हिस्सों में काट दीजिए। गुड़ के दोनों हिस्सों को वहीं चौराहे पर फेंक दें और आपसी आ जाएं। यह उपाय किसी भी मंगल से शुरू करें तथा पाँच मंगलवार लगातार करें। लेकिन ध्यान रहे कि यह उपाय करते समय आप किसी से बात न करें और न ही कोई आपको पुकारे, न ही आपसे कोई बात करे, अवश्य लाभ होगा। दोस्तों, आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग बादामी है और भाग्यशाली अंक पाँच है। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें। धन्यवाद।